आज़ा सुनो इधर देखो मैच मैच किलने में सुबह जाद अच्छा लगता या शाम को दोनो टाइम दोनो टाइम अब ब्रेकफास्ट क्या खाओगे आप ब्रेकफास्ट क्या कुछ अच्छा क्या चलो ठीक है तो गार सुनिये आवाज ये देखें मोर की आवाज सुनिये आप सुबह सुबह बहुत ही अच्छा लगता यहां कि और ये देखें पेड़ कितने हरे-भरे पेड़ हैं कितने मैं एक दिन यह सोच रही हूं कि यहां से ना पत्ते तोड़ के ले जाओं यह चोड़े वाले और फिर इन पे खाना खाएं हम लोग मैं कैई दिन से सोच रही हूं गाई जी देखें ये पत्ते न कितरे बड़े बड़े पत्ते हैं ये न पत्तल वाले पत्ते हैं पत्तल बनती है इनसे जो पत्तल बनती है न वो वाले पत्ते हैं ये देखें और इनकी मैं कैई दिन से सोच रही हूं मैंनकी चले खाना वाना खा आणबू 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 अब हुआ है सुबे का छे बजे कट आए और आज मैं डारेक्ट बना रही हूं अकैडमी से क्योंकि मैं आती हूं यहाँ पर अकैडमी एड्रस तो नहीं मैं रिवील करूंगी कि कहा आती हूं कैसे आती हूं बट क्या है कि बेटे को लेके मैं अकैडमी आती हूं और फुट्बॉल खेलता है बेटा खेलती ही तो मान भी भी है बस आज कलो उसके थोड़ी सी दिक्कत से चल रही है तो नहीं आ रही है तो बस बेटा आ रहा है और अभी मॉनिंग में मैं यहाँ पर आती हूं मॉर्निंग में मतलब तभी आती हूं जब छुट्टी होती है बच्चों की तभी आती हूं यह लोग तभी बुलाते हैं जो कोच है वंच का वो मॉर्निंग में तभी बुलाता है तब छुट्टी होती है और बाकी तो शाम की रहती है तो बस और यहां का एट्मोश्फेरा आ बहुत अच्छा है मुझे यहां पर आके बहुत ही बड़ी अलगता है और मोर चिल्दा आती है यहां पर सुबह तो है तो मेरत न सुबह आके यहां पर पूरा दिन बन जाता है बहुत अच्छा लगता है मुझे इस तरह के माहुल में खेती बाड़ी हो हर्याली हो बहुत अच्छा लगता है सभी को चलाएगा मुझे के अन्नैचरल बिल्कुल अन्नैचरल जगा पर आके ऐसा लगता है कि प्रकरती की गोद में आगे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगत आप लोग अगर रील्स मेरी वाच करते हों कंटीनियू तो वहां से थोड़ा बहुत आप लोगों को पता लग जाएगा और देखिए सीधी सी बात ही है कि अगर मूर सही नहीं होता ना तो कुछ भी व्लॉगिंग वगरा करने का जादा मन नहीं होता है मेरा तो इस वज़े से आज कई दिन के बाद मैं बना रही व्लॉग तो चलिए आज का व्लॉग इस्टार्ट कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं यहां का थोड़ा सा माहौल कि कैसा क्या है और गोर की आवाज जरूर सुनने कोसिश करिए आप लोग एंड वीडियो अगर पसंद आए एंड तक लाइक करें शेयर करेंड सब्सक्राइब करें चलिए तो गैस सुनिये अवाज यह देखिए मोर की आवाज सुनिये आप सुबह सुबह बहुत ही अच्छा लगता यहां के और यह देखिए पेड कितने हरे भरे पेड़े हैं कितने मैं एक दिन सोच रहूं कि यहां से पत्ते तोड़ के लिए जाओं यह चोड़े वाले और फिर इन पे खाना खाएं हम लोग मैं क्या ही दिन से सोच रही हूं गाई जी देखें यह पत्ते न कितरे बड़े बड़े पत्ते हैं यह पत्तल वाले पत्ते हैं पत्तल बनती है इनसे जो पत्तल बनती है वो व देखें वहां भी उस साइड भी academy है उस साइड भी देखो वहां भी ground है इधर और ये ground है फुट बॉल का इधर अभी बच्चे क्षटे हो रहा है है यहां पर अभी ये देखें ये फुट बॉल का ground है यह देखिए स्टार्ट कर दिया बच्चों ने थुड़ा बहुत अभी सर नहीं आये हैं यह वाला जो ग्राउंड है वो है किर्केट ग्राउंड यहां पर बच्चे किर्केट खेलते हैं किर्केट काफी बड़ा ग्राउंड है यह देखिए यह किर्केट का ग्राउंड है तो गाई यह देखिए इस पर ना बेटा खेलता है इधर फुटबॉल और मैं यहां वॉक करती हूं इस पर डेली डेली वहां से वहां तक कम से कम मैं 20 चक्कर मार देती हूं क्यूंकि अब गाच्व 1 सुबह मॉनिंग में तो केट वाले बच्चे हैं नहीं और यहां पर यह पर सबसे पहले तो बच्चे थोड़ा सा वॉक कर talk करेंगे और धीरे धीरे जैसे यहसा इनकी बॉड़ी गरम होगी फिर रनिंग करना है स्टार्ट करेंगे देखिए यहां पर क्योंकि एकदम प्रैसर पड़ता है एकदम कभी नहीं करना चीए भागना नहीं चीए कभी भी तो अभी दीरे दीरे एक दो राउंड बच्चे ऐसे मारेंगे फिर रनिंग करेंगे और उसके बाद फुट वॉल स्टार्ट करेंगे बच्चे तो देखिए तो जिनके बच्चे छोटे हैं अभी मेरा बेटा नौ साल का है और देखिए कि बढ़ी आवाज आ रही है मोर की ब बहुत मतलब दिमाग एकदम फ्रेश हो जाता है ऐसा लगता है कि बहुत अच्छा मतलब वर्ड्स मैं नहीं बोल सकती आपको तो मैं यहीं बोलूँगी कि देखिए जिनके छोटे बच्चे हैं जो छोटे बच्चे हैं जैसे कि आठ साल से स्टार्टिंग करवा सकते हैं कि सीवी गेम्स के लिए कोई भी गेम अगर खेलना हो बच्चों को तो आठ साल से स्टार्ट करवा दिए तो ना फिर आगे ग्रोथ अच्छी हो जाएगी बच्चे को अच्छे से समझ में आ जाएगा सब कुछ गेम्स के रूल्स रेगुलेशन आदत पड़ जाएगी क्योंक कि यही स्टेज होती है बच्चे को अगर आपको किसी स्पोर्ट में कराना है तो आठ नौ साल का करा दीजिए तो बस बेटे को करा दिया है मैंने और सबसे बड़ी बात यह होती है कि देखिए पेरेंट्स का भी थोड़ा स्यडियूल बन जाता है हजबेंड का तो सुब्स प्रफिस होता है मौनिंग में साड़े साथ आठ वजे वो जाते हैं तो वो तो नहीं यह है कि फिर वो जल्द बाजी में भागेंगे यहां से और मैं पूरा कंप्लीट करा कैसे से लेकर जाती हूं बेटे को तो इस वज़े से वह कहते तो हैं कि मैं करा लाता हूं लेकिन फ अच्छा लगता है गूमना ऐसी जगाओं पर वैसे तो पूरा दिन कहीं ऐसा निकलना नहीं होता और सबसे चीज यह है कि देखिए स्पोर्ट्स अगर आपको मैं वही क्या रही हूं कि अगर कराना है तो इसी स्टेज पर करा दीजिए किसी भी स्पोर्ट्स में कराना है त बस मैंने करा दिया अब देखिए बच्चे खेलते हैं तो ग्रोथ भी होती है बॉड़ी की अच्छी होती है और आगे-आगे ना खेल समझ में आ जाता है अच्छे से बच्चे को दिखती होती बस बट खान पान का भी पूरा ध्यान रखिए अब इतनी मेहनत बच्चा करे तो पूरी एकदम डाइट भी उसके अच्छी होनी चाहिए पनीर है बादाम है जूस है फ्रूट्स है यह सब जादा चीजा होनी चाहिए उसकी डाइट में तो बस बच्चे का अगर अच्छे से ख्याल रखेंगे तो बच्चा निकल जाएगा एक ना एक दिन और इसके प जापाक को, माबाप को बढ़ना पड़ता है और बाकियों कर देखिए सब मतलब बात में ही है मा से बढ़के बच्चे के लिए कोई nao होती तो सबसे पहले मां को ही आगे बढ़ना पड़ता है तो आप लोगों को अगर मतलब बच्चे को कुछ कराना है तो बढ़िए आगे मेहनत करिए घर भी मैनेज करिए बाहर भी करिए सारी चीज़ें करिए चलिए आप लोग एंड तक व्लॉग में बने रहिए आज आपको देखने के लिए मैं लेगा कुछ यूनिक सा मैंने सोचा चलिए आज अकेडमी से ही या मतलब मैं इंट्रो बनाती हूँ तो आज बच्चों को मिल गया यह किर्केट वाला ग्राउंड खाली तो आज बच्चे उठा रहे हैं इसका फुल फाइदा क्योंकि यह जो ग्राउंड है ना फुट्बॉल ग्राउंड भी काफी बड़ा है बट किर्केट वाला जो ग्राउंड ना यह बहुत ज्यादा और देखें, मेरा बेटा आरा है ये देखें वांश को सबसे चोटा है सबसे आगे वाला आप देखें वो जा रहा है pink and black dress में सबसे आगे जो चोटा है जीं लोग पता है उन्हें तो पता ही है जिनको नहीं पता तो देखें हो जा रहा है सबी बच्चे यहां पे रनेंग कर रहे हैं पहले फेर यह चोटी सी लड़की है यह बिल्खुल थोल तोल ही पड़ी है देखिये बजण देखिये इसका यह खाका के पीजा और बर्गर वाली बच्ची है सबसे पीछे है इसको बहुत मेनद करने पड़े और यह मेनद करना भी नहीं चाहती है सबसे पीछे रह जाती है यह देखिए इसके कोच बहुत पीछे लगता जब जाके भगती है और देखिए इस तरीके से यह टायर यहां पर होते हैं बच्चे करते हैं इसे प्रैक्टिस यह देखिए एक्सरसाइज करते हैं बच्चे और यहां पे जम मैच होता है तो यहां पे लगता है बोर्ड और देखें कितने स्पीड में बच्चे अब तो स्पीड पकड़ लिये उनलोगों ने पढ़िया वाली अच्छी वाले स्पीड में बच्चे रनिंग कर रहा है GUYS यह देखें, यह लड़की न इतना कोज पीछे लग रहा है, सब भी भाग नहीं रही है, यह देखे, कोज सर वो रहे पीछे, वो रहे देखे, यह रहा है, और यह देखे, स्पीड वही चीटरी की चाल है, चल नहीं रही है, यह देखे, बच्चे कहां पहुंच गए, वो देखे, वो सारे बच्चे वहां पहुंच गए और ये लिए पीछे जवर जस्ती मावा अपने डाल दिया है गाईजी देखिए इससे ना पिच यह है बच्चों की पिच क्रिकट खेलने की इससे एकदम ग्राउंड जो है इक्वल होता है तो बस उपर नीचे नहीं होना चाहिए ना ग्राउंड तो इससे होत तो मैं भी गाईज आ गई हूँ घास में गूमने नंगे पैर क्योंकि सुबह सुबह की यह जो घास है बहुत बढ़िया एक्क्यूप्रेसर का काम करती है चुबने वाली वैसे चुबनी रहे है क्योंकि कटी हुई है काफी अथी से बस यहाँ पर मैं गूमने आ गई हूँ तो सुबह सुबह तो न अगर आप लोग किसी भी ग्राउंड में इस तरीके से आते हो तो घास में जरूर गूमिये नंगे पैर एक तो घास एक्क्यूप्रेसर का काम करती है प्लस जो रात की जो ओस जमी रहती है इस पर घास पर वो बॉड़ी के अंदर जाती है तो बहु यह सुबह ज्यादा एनर्जी वोती है ना बौडी में जादा एनर्जी होती है तो इस बज़ेसे बहुत अच्छा होता है सुबह काम कहलने के लिधे किसी भी इक ने के लिए गेम स्घेव्रों के लिए औरहां साहरा हमारे जैसे का भी पाइदा हो जाता है कि हम घूम लेते छुट्टी वाले देनी वैसे है बुला दे चलिए दो भही घुम लेते हैं पहले थोड़ा साथ ते देखे सूरिदेवता निकलते आ रहे हैं कितने प्यारे लग रहे हैं यह देखिए आज तो आपको नमक है स्पोरी प्रकरति दिखा दूंगी एक तो बहुत सुन्दर लग रहे हैं यह देखिए बस उदै हो रहे हैं सूर्देव यह देखिए यहाँ पर मक्य का खेत यह जुए यहाँ पर हो रही है मक्का यह देखिए बच्चों की फॉल प्रैक्टिस बढ़िया वाली स्टार्ट होगी उदर यह देखिए यहाँ पर एक सा is stretching चल रही है है और देखें कोज सर को बहुती बढ़िया कोज सर है एकड़म प्रक्टिस अच्छे एक्सरसाइज प्रक्टिस बहुती बढ़िया तरीके से तो आज एक बस है बच्चों का तो देखें मैच स्टार्ट हो गया है तो गाइज कोज सर है न वो काफी अच्छे से हैंडल करता है बच्चों को यह देखे वो कोज से हैंडल कोज सर दीग वाइज कोज से हैंडल अजय जए एल्च कोपल चुको अजद एल्च करो कि एल्च कोटी नहीं वाइ। कि अअ अ जा नहां जा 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 एज कि आने गौटो आ जा एल गौटो जा एंस बो यंद एंस यू जा अ के या जा है इंस अ जाए जा इंस ओब हाद को नहीं चाहे इंस अ बाइवर को बहुता इंस आपादें हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है फिर के बैट गई हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है अब इतक दूप तो निकली नहीं है बढ़िया फूल कहल रहा है यहां पे पीले कलर के सफेद कलर के बहुत ही बड़िया एट्मॉस्फेयर होता है सुबैक का तो यहां का गाइज वन्स मैच खेल के आ गया और अब बताएगा क्या रहा चलो बताओ क्या रहा आपके मैच में गोल मार दे और देखिये पसीना पसीना दिखाऊ गाइस को अलो में तो बोल दो गाइस को हैलो गाइस तो मजा आए आपको आज मॉन्निंग में में तोड़ा सा दूर से बात करो अब बज्याए कौंसे टीम जीती हमारी आपकी और पानी कितना पिया हुआ हुआ है यहां तक बचाए चले आओ चले आओ चले जो आज शुना इधर देखो किलने में सुबह जाद अच्छा लगता या शाम को दोनों टाइम दोनों टाइम अब ब्रेकफास्ट क्या खाओगे आप क्या चलो ठीक है अब गिर गए थे ना गिरिया था तो बटा अच्छा वदू क्या हमारे दूसी टिमें था कि बार बार कभी कभार वो अच्छा खेल रहे थे मैं देख रही थे आपको अच्छा खेल रहे हैं चलो ठीक है को मैंने पास देख देकर उससे गोल कर आठागे अब आले ना नहा के बस ब्रेकफास्ट कर ले ना अब करना ही क्या है मम्मी के चुननी हो गया बेटा मेरी मैंने किसी पेड़ पर बांदी बता नहीं कहां कहां वहां दी मैंने को ले दो नहीं है मेरी जुननी को अब चलो बताया नहीं आपने नास तक क्या खाओ गया है का क्या हो गया है को शुआ वह वह खाना है कि चीला गाना है वेशन को अब चीला के साथ हो दूद है ना वेशन का चीला और दूद बादाम का है तेरे पापा ने बादाम बहुए नहीं रात को पर दूद तो पीना नहीं वेटा अब तो महरे समचेंज हो गया है चाई नहीं चाई थोड़े काहा हो रहा जुखाम प्या जूटे जूटे काहीं नहीं हो रहा जुखाम चाई महिले बेक्ने चलो जुखाम यहां पर बांदे क्यों नहीं अपनी चीटी बहुत है यहां पर चीटी इतनी ज्यादा है पेड़ों पर चीटी लग जाती है चीटी चीटी भरी पड़ी है फूरी अब शलो भई अब चलते हैं और लगते हैं अपने ब्रेकफास्ट पर ज्याई या एग या झा य। आग से एमे जुख य। 3 करो rocking तो गैज अब चल दियें और अब जाके बनाएंगे ब्रेकफास्ट देखते हैं अब वैसे तो चीले की कह रहा है यह चीले खाएगा देखते हैं वाकिमान भी बंशी को ठाएंगे जाके और अब सो रही होंगी वैसे तो उठगी होगी बंशी तो चल को चलो जुते छोड़े नहीं परी इसको दो नहीं चलो है इसको दो दिने को दो दो देखते हैं कि रीक चलो कि बैग रहने देना ही पर ही तुगी निकार कर रहे हैं अरे बुरी घुश गई अंदर पूरी बार चल पुलट को साफ कर रहे हो हूं पूरी बहुत जिद्धन है और गुसगी देखो उनके अंदर गुसगी और नहीं निकलेगी बार बार चलो चलो जिद्धियों की तरह अंदर जाके बैठी है बहुत चालू है इसको पता है यहां पर नहीं निकालेगी सुबस को साफ करने की टोबल है तोलट साफ करने की नहीं है चलो चलो होगी साफ चलो जालोगी अब पंशे गंदी हो गई निकालेगी नि haul की अओ चलो लेट गई वहां जाकर अब नहीं निकले गई चालू गई जा है जाए देखिए इसको आप जाना है गुमने है क्या है हाती गुमाने नहीं ले जारी मैं अब भी ले जाओं गुमाने बाद में ले जाओंगे मैंने ले जारी अभी है कर दिया की मैया की से वह होगी जाय कर लीजिए आफ लोग अनार से बहुग लग गया है देखिए लिगें महिया की दर्शन कर लिजिए कंदिया क्या नारी विटएफ़ अट है नार चीए कनाने दाव अनार चल रहा है कैसी तब है तब तेरी पसीना आ रहा है कि ब्रेश कर लिया कि अच्छो चलो ठीक है मान भी सो रही है अभी पचास बर उठाने के बाद भी सो रही है अन्भू अन्भू कब तक चलो ठो ब्रेश ब्रेश करो अब चलो ठोटके ऐस चुट्टी वाले देन अब फुल मस्ती में रहती है लड़की और अब बज रहे है नौ और अब उठने का नाम नहीं है इसका उठ जा चलो बेटा मन भू ठोरी आओ ठोरी छोरी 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 खांस हो रही छोरी चलो क्या क्या मंगाले गाई यह देखिए ब्लिंकेट से मंगालिया यह इतना समान इन लोगोंने चिप्स बंगालिये मैगी मंगाली लेज तो क्या खाना है तेरको इधर आ इसको खाने है चीले और इन लोगों को खानी है वेजिटेबल मैगी तो इनकी फर्माई से मैं बताओ कब तक फूरी करूँ कि पिटा ये थोड़े से बातन में लगा दिये थे फिर मैन अन्टी के साथ वह कर रहे थे इन फ्रटब्व लगा दो अन्टी के साथ मैंने कपडे फॉल्ड किये थे आतं तो यह रह गए थे ने अरे वह जाड़ु-पोच्छे वाली अंटी किcondya और रखो तो गाइस बस पूरे गरख आ ass sum फटम ने चुकी आ आए और नहांकि बस आ गया आगा आगाया Allah मैंने का चरो पहले नहांकि तब बनाऊंगी फ्लेक्फार्स क्योंकि वहाँकि एक्षा आने के बाद ना काफी गर्मी लग जाती है तो बस ब्रेक्वास्ट बनाऊंगे बच्चे ना अलग अलग फरमाइस करते हैं दिमाग खराब कर रखा हैं लोगों ना मानवी वैंश ही कह रही है कि उनको वेजिटेबल मैगी खानी है और वैंश कह रहा है कि मुझे चीले खाने चलिए तो यहां पर चीले का बैटर बना लेते हैं और धाई कप डालूंगी मैं बेशन चने का आटा तो यहां पर अच्छे से बनाएंगे एक तम बड़ी अतरह से चलिए यहां पर डाल दिया है मैंने चौप किये हुए टमाटर प्याज हराधनिया तो देखिए यह सारी कि- chasing दबिलकोल बार ही कटी हुही होने चाहिए और डाल दूंगी नमक थोड़ा सा दौब थोड़ी सी कुटी ह splendid ही लाल मिच थोड़ी सी डालूंगी क्योंकि वं चilipp sweep नदर थो थोड़ी सी और जीर्त और हींग थोड़ी sea- कि 여羽ひंग के बगएर कुछ नहीं हीं जरूर एड़ करिएगा अपने पूरे खाने में क्योंकि पेट के लिए भूत ही होती हंच्छ हाजमे के लिए हींग तो बिना हींग के कुछ भी खाना नहीं बनाएगा अपने बच्चों के लिए तो बस और बना लिया है चले अब बना लेते हैं पहले लगा देंगे देशी घी आ चाहें जो भी लगा सकते हैं तेल जो भी आप यूज़ करते हैं oil तो मैं बनाती हो हमेशा देशी घी में मेलाजा ही थोड़ा सा टाल देंगे तो मैं तो देखिए बच्चों को अच्छे से बिलकुत भर भर के उपर से घी लगा के जब देती हूं और यहां पर वंश की होगी यह प्लेट रेडी तो दूद नहीं पी रहा हूँ कहा था वह मुझे चाई पी नहीं है तो बस हलकी से पत्ती लगाई है दूद में क्योंकि उसको थोड़ा सा हलका सा हो रहा है खांसी का सा आजकल मौसम ऐसा चल रहाएगा इस बहुत ज़्यादा न तो इस वज़े से तो दूद में पत्ती लगाके हलकी से उसको दे दिये और वंश का ब्रेकफास्ट बनाने के बाद आ गई हूं मैं जिमान भी वंशी का बनाने के लिए तो चलिए यहाँ पर बड़ी बड़ी प्याज काटी है लंबी लंबी स्लाइस और धेर सारी प्याज डाली है क्योंकि मैगी में तो प्याज टमाटर और शिमना मेच्छी मैं हो तो आप मैगी में उसको डाल सकते हैं मैगी वैसे तो हेल्दी नहीं है लेकिन क्या है के वेजचेबल डालने से थोड़ी सी हेल्दी बन जाती है वैसे भी हम लोग हमेशा नहीं काते कभी कबार बच्चों का मन करता है लेकिन क्या है कि बच्चों का कभी कवार बिलकुल थोड़ा मन कर जाता है तो मैं बना देती हूं तो लेकिन यह कि हां healthy मैं बनाती हूं अच्छे से मैगी जो है यह वेजिटेपल वाली शिम्म्ला में रिछ फिनिश ओ गई हैं खतम हो गई हैं है नहीं आज खल तो बस प्याज और टमाटर में डाले हो और मैगी मसाला और ज़्यादा कुछ नहीं सिंपल बस जितनी प्यास टमाटर लिये थे उतने ही हलके से नमक डाला था पस और कुछ भी ने और सरसों का तेल तो देखिए बढ़िया मैगी यहां पर बनके रैडी हो गई है बहुत ही बढ़िया और डाल देते हैं बच्चों के लिए और अपने लिए भी मैं डालोंगी ब चैडमी सुबह मौनिंग में ले जाना होता है तो और थोड़ा सा जल्दी उठना पड़ता है तो बस यहां पर मैगी बन गई है बच्चों के लिए और दे देते हैं बच्चों को देखिए अगर उनकी पसंद काई खाना नहीं बनाया तो कोई फायदा नहीं है बच्चों क चीला वैसे तो प्लेन चीला मांग रहा था बेटा लेकिन मैंने चीला खाने का नहीं कोई फायदा नहीं है वैसे चने काटा ही होता है लेकिन यह कि हाँ वेजीटेबल सपढ़ जाती है तो और भी अच्छा हेल्दी बन जाता है तो बस नास्ता दे दिया है तो चलिया आज का व्लॉग मैं बस यहीं तक रख रही हूं आगे नहीं और बस मैं ब्रेकफार्स्ट कर रही हूं और आज आपने देखा फुटवॉल अकैडमी का मैंने थोड़ा बहुत दिखाया आपको बच्चों को तो देखिए आप लोग अगर बच्चे ग्रोध कर रहा है आट साल य करवाइए और देखिए सबसे बड़ी चीज तो यह कि उनकी आगे चलके वह स्पोर्ट में निकले ना निकले वैसे तो पॉजिटिवी रखना चाहिए कि निकलेंगे हमारे बच्चे आगे चलके लेकिन यह कि अगर बाइचांस अगर नहीं भी निकल पाते हैं तो बच्च सबसे ट्राइब होते हैं तो हइट में अगर अगर चाहिए तो अच्छी हमारे बढ़ीया मजबूत बॉड़ी सब्सेयें बहुत कुछ फायदे हैं च्षाम सब्सेश्याने सीथ और भगवान जाएं, नियुकित है किस अधी וडियोग की रही है, व्हारे सब्सक्राण करणा रही बागी बगवान की कि मैंथा मिलते हैं आप से एक और इंट्रेस्टिंग व्लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई एंड सी यू अगेन रादे रादे